अमरनाथ धाम की पवित्र यात्रा से हिंदु धर्म के लोगों की अगाद आसता है हर साल लाखों की संख्या में लोग अमरनाथ यात्रा करते हैं अमरनाथ यात्रा को लेकर कई कहानिया प्रचलित है इसमें से कुछ सच है और कुछ जूटी अमरनाथ यातरा को लेकर एक ऐसा ही जूट सदियों से चला आ रहा है हम आपको बताते हैं उस जूट के बारे में जो हमेशा से अमरनाथ यातरा के लिए कहा जाता रहा है दरसल आपने सुना होगा कि अमरनाथ की पवित्र गुफा को पहली बार एक मुस्लिम गरडिये ने देखा था उस मुस्लिम का नाम बूटा मलिक बताया जाता है इस कहानी को बताने वाले लोग कहते हैं कि मुस्लिम गरडिये ने ठारह सो पचास में भगवान सीब का हीमलिंग देखा था मुस्लिम गरडिये ने ये बात आकर लोगों को बताई और इसके बात से ये अमरनाथ यात्रा की सुरुआत हुई दुरुभाग्य की बात यह है कि लोग इस गरडिय की कहानी को सच मानते आ रहे हैं लेकिन यह एक कोरा जूट है और अमरनात यात्रा का अनंत काल पुराना इतिहास है अमरनात यात्रा और बगवांट सीब के इमलिंग के साख से पांचवी स्तापदी में लिखी गई पुराणों से लेकर 12 स्तापदी में कसमीर पर लिखे गएगरन्त राज तरंगडी में मिलते हैं सोलवी स्ताबदी में अपर साशन में लिखी गई आई ने अकबरी में भी बाबा बफरानी का जिक्र है, स्तारवी स्ताबदी में औरंग जेप के फ्रेंच डॉक्टर फ्रेंकोईस बेरनर की किताब, 1842 में प्रिटिस यात्री जीटी वेगने की किताब में अमरनात यात्रा के साक्षे मिलते हैं, जिससे साबित होता है कि मुस्लिम गरणिये की कहानी सच नहीं थी, सच ये है कि बाबा बफरानी का पुरानी कितिहास कई हजार साल पुराना है,